हेलो Namaskar Doston, आप लोगों का आपके YouTube channel MSKBM institute में स्वागत है। देखिए इस video me humlog JAC BOARD का जो इलेवेंथ का मॉडल पेपर है, ठीक है, Term-1 का 2022 के लिए, जो इसके बार एग्जाम होंगे मई में, ज़्यादा चांस यदि हम बात करते हैं तो 14 मई के आसपास chemistry का, इसमें हम लोग मॉडल पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखिए आपका जो मॉडल पेपर है वो 3 सेट रिलीज किया गया है। तो इस video me humlog Set-1 का पूरी तरह से अच्छे से देखेंगे कि Set-1 में किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके, और उसका सॉल्यूशन देखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिए ताकि आपको सारा क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझ में आए कि किस तरह से हम लोग सवाल को सॉल्व करते हैं। तो देखिए यदि हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि ये जो एग्जाम होगी जिसको हम लोग Term-1 बोल रहे हैं, वो Set-1 यदि हम यहाँ पे डिस्कस करें तो टोटल 35 क्वेश्चन दिए जाएंगे। टाइम रहेगा आपके पास one and thirty minutes, one hour and thirty minutes, एक घंटा तीस मिनट, डेढ़ घंटे का समय होगा। सभी प्रश्न एक मार्क्स के होंगे और सभी में विकल्प दिए गए हैं, उसमें से किसी एक विकल्प को चूज कर लेना है। गलत उत्तर के लिए कोई अंक नहीं काटे जाएंगे। ठीक है, ये रहे हम लोग के पैटर्न की बात। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो देखिए यहाँ पे क्या बोलता है, the number of moles present in 6 gram of carbon is. तो देखिए मोल्स बराबर होता है given mass divided by molar mass, ठीक है, या फिर एटॉमिक मास। तो कार्बन की यदि हम बात करें तो यहाँ पे 6 ग्राम दिया गया और कार्बन का होता है 12 ग्राम एटॉमिक मास। तो इसको यदि हम लोग सॉल्व करेंगे तो ग्राम ग्राम कट जाएगा, छः कम छः, छः दूना बारह, हाफ ग्राम, हाफ मोल आएगा आपका। हाफ मोल मतलब 0.5 मोल। तो बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा इसका। Which of the following has highest I U one. I U one क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए किसमें हम लोगों को ज़्यादा एनर्जी देना पड़ रहा है। ठीक है, तो देखिए लेफ्ट टू राइट यदि हम लोग जाते हैं, यदि हम बात करें तो कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, तो लेफ्ट टू राइट जाने पे आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ता है, ये सब सबको पता है। लेकिन आप यहाँ पे गौर कीजिए, नाइट्रोजन जो है वो हाफ फील्ड है। यदि आप इसका कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा टू पी थ्री, सात नंबर पे है तो one S two, two S two, two P three. P का जो ऑर्बिटल है आपके पास वो इस तरह से फुलफिल रहेगा, जिसको हम लोग बोलते हैं हाफ फील्ड, वो ज़्यादा स्टेबल है, तो वहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालना थोड़ा सा कठिन होगा। ठीक है, और सोडियम की यदि हम लोग बात करें तो सोडियम तो अगला पीरियड में है हम लोग के पास, तो उसका क्या हो जाएगा, आयोनाइजेशन और कम हो जाएगा, तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा होगा वो होगा नाइट्रोजन का। ठीक है, अगला क्वेश्चन है which of the following weight the most, किसका वेट ज़्यादा है। तो देखिए बोलता है 1 gram of nitrogen, 1 gram of nitrogen कहने का मतलब है, आप समझिए कि 1 मोल ऑफ नाइट्रोजन। अब नाइट्रोजन जो है वो सिर्फ नाइट्रोजन लिखा है तो नाइट्रोजन हमेशा एन टू के फॉर्म में रहता है, तो एक नाइट्रोजन का 14 ग्राम हो गया, तो दो का हो गया 28 ग्राम। 1 मोल ऑफ वाटर, वाटर का कितना होता है एच टू ओ, हाइड्रोजन का हो गया 1 ग्राम और कितना हाइड्रोजन है 2, और ऑक्सीजन का होता है 16, तो 2 प्लस 16 कितना हो जाएगा 18 ग्राम। ठीक है, 1 मोल सोडियम, सोडियम का कितना होता है 23 ग्राम।
ठीक है, और one molecules of H two S O four. तो एक molecule of H two S O four बोला है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, जब N A molecules of H two S O four होता है, कितना होता है, N A molecules of H two S O four होता है, तब उसका जो वेट होता है वो होता है, देखिए हाइड्रो हाइड्रोजन का हो जाएगा दो, सल्फर का हो जाएगा बत्तीस, ऑक्सीजन का हो जाएगा सोलह, ठीक है। तो सोलह गुना चार चौंसठ प्लस दो प्लस बत्तीस, तो आता है अंठानवे ग्राम। तो एन ए मॉलिक्यूल्स का इतना है, सोचिए एक मॉलिक्यूल्स का क्या होगा, और कम हो जाएगा, एन ए से डिवाइड देना पड़ेगा, तो ninety eight by N A हो जाएगा। तो आप ही बताइए इसमें से सबसे ज़्यादा कौन सा है, तो सबसे ज़्यादा जो वैल्यू है वो है आपका 28 ग्राम, जो है A number option, one gram atom of nitrogen. क्या, one gram atom of nitrogen. अगला क्वेश्चन क्या बोलता है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया गया जिसमें कार्बन है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है। कार्बन और हाइड्रोजन का परसेंटेज तो दे दिया है आपको, ऑक्सीजन का परसेंटेज नहीं दिया हुआ। आपको पता है कि तीन ही चीज़ है, तो तीनों मिला के क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट। तो ऑक्सीजन निकालने के लिए क्या करेंगे हम, हंड्रेड में से thirty eight point seven one और minus nine point six seven कर देंगे। तो इस ऐसा करने से हम लोगों के पास पता चलेगा कि ऑक्सीजन कितना है। तो आप यहाँ पे यदि सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आपके पास सौ में से किसको किसको घटाना है, देखिए तो सबसे पहले दोनों को ऐड कर लेते हैं। तो इस दोनों को हम लोग ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात और एक आठ, सात और छः तेरह के तीन हाथ में एक, नौ आठ सत्रह और एक अठारह के आठ हाथ में कितना हो जाएगा एक, और यहाँ हो जाएगा तीन और एक चार। तो इसको यदि हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग के पास आ जाएगा fifty one point six two, ठीक है, fifty one point six two oxygen. तो अब देखिए कार्बन कितना है, thirty eight point seven one, carbon, nitrogen और ऑक्सीजन। तो देखिए इस तरह का सवाल को हम लोग सॉल्व किस तरह से करते हैं, मैं ऊपर वाले को मिटा देता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले जितना एटॉमिक मास है उससे डिवाइड करेंगे हम लोग तीनों को, ठीक है। हमको एक्यूरेट निकालना है कि कम से कम कितना है, तो कार्बन का है thirty eight point seven one, इसका है नाइन पॉइंट सिक्स सेवन और इधर हम लोगों ने निकाला fifty one point six two. इसको ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, इसको वन से और इसको सिक्सटीन से। हाइड्रोजन का वन होता है ना, इसलिए वन से। अब यहाँ पे यदि हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, लगभग में इसका वैल्यू लाएंगे तो आएगा आपका थ्री पॉइंट टू टू, यहाँ पे आपका नाइन पॉइंट सिक्स सेवन और ये फिर से आ जाएगा आपका थ्री पॉइंट टू टू के आसपास। तो अब यदि यहाँ पे देखते हैं कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात, तो one is to three is to one आ रहा है आपका, देखिए थ्री पॉइंट टू टू से डिवाइड कर दीजिए तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा देखिए थ्री पॉइंट टू टू का तीन गुना है, तीन तीन नौ होता है, और यहाँ थ्री पॉइंट टू टू, तो आपका हो गया one is to three is to one. तो वन इज टू कार्बन एक, हाइड्रोजन तीन, ऑक्सीजन ओ। कौन सा ऑप्शन है? कार्बन एक, हाइड्रोजन तीन, ऑक्सीजन एक। सी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलता है आपके पास। अगला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following contains same number of carbon atoms as are in six gram of carbon. Six gram carbon में जितना कार्बन एटम्स है उतना ही कार्बन एटम्स किसमें होगा। तो देखिए सिक्स ग्राम में तो सबसे पहले हम लोग मोल निकाल लेते हैं, तो सिक्स बाई ट्वेल्व मतलब हाफ मोल हो गया, ठीक है। और कार्बन एटम्स कितना हो जाएगा, एटम्स बराबर हो जाएगा हम लोगों के पास एक बटा दो मोल इंटू एन ए। तो एक बटा दो इंटू एन ए जिसमें आ जाएगा कार्बन का एटम्स, वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे आप देखिए सिक्स ग्राम लिखा हुआ इथेन, इथेन क्या होता है C two H six, ethane होता है सी टू एच सिक्स। तो यहाँ पे यदि हम मोल निकालते हैं तो आपका आ जाएगा छः बटा इथेन का हो जाएगा बारह दूना चौबीस और छः तीस, ठीक है। तो एक बटा पाँच मोल आ जाएगा आपका, एक बटा पाँच इंटू एन ए होगा, और इसमें कार्बन का कितना एटम है, दो एटम, तो दो बटा पाँच इंटू एन ए होगा। तो हमको चाहिए कितना, एक बटा दो इंटू एन ए, तो ये नहीं होगा। बी नंबर ऑप्शन यदि आप बात करते हैं तो आठ बटा सी एच फोर मीथेन, तो मीथेन का होता है सोलह, तो यहाँ पे हो जाएगा हाफ मोल और half mole into N A हो जाएगा, और कार्बन एक ही है तो हाफ इंटू एन ए आ गया, तो बी नंबर ऑप्शन है आपका। देखिए इस तरह से हम लोग चेक किए, सी और डी चेक करने का ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि एक ही ऑप्शन सही है, तो बी आपका आ चुका है, तो आपका आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है, what will be the molality of the solutions containing 18.25 gram of HCl gas in 500 gram of water. Water दिया गया है 500 ग्राम, उसमें 18.25 ग्राम दिया गया एच सी एल। तो देखिए मोलैलिटी क्या होता है, मोलैलिटी होता है आपका moles of solute, moles of solute in one K G solvent, one K G solvent, ठीक है। तो यहाँ पे आप यदि ध्यान दें तो इसको आप यूनिटरी मेथड से भी बना सकते हैं। 500 ग्राम में 18.25 ग्राम एच सी एल दिया गया है आपके पास, ठीक है। कितना दिया गया, 18.25 H C L. H C L का कितना होता है यदि हम बात करें, उसको मोल में कन्वर्ट करेंगे तो, तो एच सी एल का एक हो गया आपके पास, और क्लोरीन का हो गया आपके पास 35.5, तो आपके पास हो गया 36.5। तो यदि हम इसको 36.5 से डिवाइड करते हैं तो ये आ जाएगा आपका मोल, तो यहाँ पे आ गया आपका हाफ।
ठीक है, तो 500 ग्राम में यदि हम बात करें हाफ मोल है तो 1000 ग्राम में कितना हो जाएगा, कितना, 1000 ग्राम, क्योंकि हमको एक केजी में ही निकालना है, तो 1000 में कितना हो जाएगा, एक बटा दो गुना एक हज़ार बटा पाँच सौ। तो यदि आप इसको काटिएगा तो आ जाएगा आपका एक मोल। इसका मतलब वन मोलैलिटी हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, एक मोल पर एक केजी में है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन मोलैलिटी। ठीक है, what will be the molality, molarity of a solution that contains 5.85 gram of NaCl per 500 ml। तो देखिए यहाँ पे क्या पूछ दिया आपका मोलैरिटी। अब मोलैरिटी क्या होता है यदि उसको समझने की हम लोग कोशिश करते हैं तो हम लोग का जो मोलैरिटी होता है वो होता है मोल्स डिवाइडेड बाय, मतलब moles of solute divided by solution in 1 litre. ठीक है, volume of solution in litre, volume of solution in 1 litre, कितना में, 1 लीटर में। तो देखिए क्वेश्चन सेम उसी तरह है, सिर्फ यहाँ पे केजी की जगह क्या हो गया है, लीटर हो चुका है। तो हम लोग सेम उसी तरह से जिस तरह से पिछले क्वेश्चन को सॉल्व किए उसी तरह से इस क्वेश्चन को भी हल करने की कोशिश करेंगे हम लोग यहाँ पे। तो देखिए मोलैरिटी बराबर हम लोग डेफिनेशन जान चुके हैं, moles of solute divided by volume of solution in litre. तो देखिए 5.85 ग्राम दिया गया है, 500 एम एल में 5.85 ग्राम दिया गया है, तो इसको मोल में पहले कन्वर्ट कर लेते हैं। तो किसका दिया गया है आप देखिए NaCl का, तो सोडियम का कितना होता है 23 और इसका कितना होता है 35.5। तो इसको यदि हम लोग ऐड करते हैं तो आ जाएगा 58.5। तो इसको हम लोग 58.5 से यदि हम लोग डिवाइड देते हैं तो हम लोग के पास कितना आ जाएगा, यदि आप देखिए तो हम लोग के पास आ जाएगा वन बाई टेन मोल। ठीक है, पाँच सौ एम एल में वन बाई टेन मोल मतलब जीरो पॉइंट वन। तो आप ही सोचिए कि पाँच सौ एम एल में यदि हम बात करें तो इसका जीरो पॉइंट वन मोल है, तो एक हज़ार एम एल में कितना होगा, क्योंकि एक लीटर में निकालना है हम लोग को, तो zero point one into thousand divided by कितना हो जाएगा 500। तो यहाँ से यदि हम लोग सॉल्व करते हैं तो 500 का टेबल से दो बार में तो 0.2 मोल आ गया एक हज़ार एम एल में। तो 0.2 मोल आ गया एक हज़ार एम एल में, इसका मतलब 0.2 मोल्स पर लीटर आपका आंसर हो गया 7 नंबर क्वेश्चन का आंसर। ठीक, आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोलता है आपके पास, the number of protons, neutrons and electrons In the element this. तो देखिए स्टार्टिंग में ये जो दिया गया है इसको हम लोग बोलते हैं एटॉमिक नंबर, और एटॉमिक नंबर क्या होता है, जितना प्रोटॉन उतना ही इलेक्ट्रॉन। तो प्रोटॉन सबसे पहले और इलेक्ट्रॉन तीसरा नंबर में, तो पहला और तीसरा में जो 89 है वो होगा आंसर। तो पहला ऑप्शन तो आप ऐसे काट दीजिए क्योंकि पहला और तीसरा में होना पड़ेगा, तो पहला और तीसरा में, और ऊपर में ये जो लिखा गया है उसे हम लोग बोलते हैं मास नंबर, और ये क्या होता है, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है। तो प्रोटॉन है 89, तो 231 का भी हो नहीं सकता, इसे भी काट दीजिए। तो 231 में से जब हम 81 9 घटा देंगे, 231 में से 89 घटा देंगे तो हम लोग को मिल जाएगा नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। तो 11 में से 9 जाएगा तो कितना बचेगा, 2, फिर यहाँ जाएगा 12 में से 8 जाएगा 4, 142। बी नंबर ऑप्शन आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, atoms with same mass number but different atomic number are called. ऐसे नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोबार्स बोलते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल आप लोग देखे होंगे आर्गन, देखिए इन लोगों का, फिर एक कैल्शियम, इन लोगों का मास नंबर जो है वो सेम है, इन लोगों का मास नंबर क्या है, सेम है, जो एटॉमिक नंबर है वही अलग है। तो ऐसे को हम लोग क्या बोलते हैं, आइसोबार्स। अगला क्वेश्चन है आपके पास कि the similar physical and chemical properties of element in the same group is due to the reason. एक ग्रुप वाले जितने भी एलिमेंट है सबका प्रॉपर्टी सेम होता है, क्यों होता है? तो इसका कारण ये है कि जो आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं, आउटर मोस्ट सेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिसे हम लोग वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, ठीक है। आउटर मोस्ट सेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं जिन्हें हम लोग वैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो they have same number of valence electron. <clears throat> ठीक, अगला क्वेश्चन क्या बोलते हैं, halogens are present in. Halogen की यदि आप बात करें तो ग्रुप 17 में है, ठीक है, 17 ग्रुप जो किसमें आता है, पी ब्लॉक में। तो पी ब्लॉक में हमारा हेलोजन प्रेजेंट है। द मैग्नेटिक क्वांटम नंबर स्पेसिफाई, तो देखिए मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जो एम है वो क्या स्पेसिफाई करता है, तो ये स्पेसिफाई करता है कि आपका जो ऑर्बिटल्स है उसका ओरिएंटेशन किस तरह से होगा, इसके बारे में जानकारी देता है कौन, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलता है, which one of the following set of ions represent a collection of isoelectronic species. Isoelectronic मतलब क्या होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन्स की संख्या क्या हो जाए, सेम हो जाए। तो देखिए इसमें पोटेशियम है 19 नंबर में, तो उसमें एक प्लस लगा हुआ है मतलब 18 हुआ। कैल्शियम है 20 नंबर में, उसमें 2 प्लस है मतलब इसमें भी 18 हुआ। स्कैंडियम का 21 होता है 3 तो 18, क्लोरीन का 17 तो 1 18। तो पहला नंबर ऑप्शन आपका हो गया, बाकी आइसोइलेक्ट्रॉनिक नहीं है।
अगला question, the electrons of the same orbitals can be distinguish by. यदि आपका इलेक्ट्रॉन सेम ऑर्बिटल्स में है तो इसको डिस्टिंग्विश करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है और वो है आपका स्पिन क्वांटम नंबर। या तो वो प्लस हाफ होगा या फिर वो माइनस हाफ होगा, ठीक है। या तो आपका प्लस हाफ होगा, तो प्लस हाफ को जनरली हम लोग इस तरह से दिखाते हैं और माइनस हाफ को इस तरह से दिखाने का कोशिश करते हैं, या तो प्लस हाफ या फिर माइनस हाफ। तो स्पिन क्वांटम नंबर से हम लोग अलग कर सकते हैं किसी भी ऑर्बिटल्स में यदि इलेक्ट्रॉन है तो। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है कि a body of mass 10 milligram is moving with a velocity of 100 metre per second, the wavelength of the de Broglie wave associated with. तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, लेमडा बराबर होता है हम लोग के पास formula H by M V, ठीक है। तो एच का वैल्यू यदि हम बात करें तो है six point six three into ten की power minus thirty four joule second, और यहाँ पे मास दिया गया है इसका 10 मिलीग्राम। तो मिलीग्राम को हम लोग किसमें बदलते हैं, ग्राम में। मतलब यदि हम बात करें तो मिलीग्राम को किसमें बदलेंगे हम लोग, ग्राम में। तो 10 इंटू कितना हो जाएगा, 10 की पावर माइनस थ्री ग्राम, ठीक। तो एसआई यूनिट जो होता है उसमें आपको पता होगा मास का जो यूनिट होता है वो हम लोग किलोग्राम लेते हैं। तो इसको फिर से हम लोग यदि किलोग्राम में बदलेंगे तो किलोग्राम में बदलेंगे तो 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, तो हो जाएगा टेन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स किलोग्राम। आपका हो गया मास टेन इंटू टेन की power minus six kilogram into velocity है आपका 100 मीटर पर सेकेंड, तो 100 हो गया। तो देखिए कितना हो गया आपका six point six three into, देखिए माइनस थर्टी फोर था और ये दो और एक तीन गया तो कितना हो गया माइनस थर्टी सेवन, और ये माइनस सिक्स ऊपर गया तो कितना हो जाएगा प्लस सिक्स। तो टेन की power minus thirty one, six point six three into ten की पावर माइनस थर्टी वन मीटर आपका आंसर हो जाएगा। तो वो आंसर किसमें दिया गया, ऑप्शन सी नंबर आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी नंबर आपका आंसर हो जाएगा। आगे which of the following determine the atomic number of an electron. किसी भी एटम का एटॉमिक नंबर कौन डिसाइड करता है, तो कौन डिसाइड करता है, देखिए इसमें सिंपल सी बात है कि जितना एटॉमिक नंबर होता है उतना ही प्रोटॉन्स होता है और उतना ही इलेक्ट्रॉन्स होता है। लेकिन यदि डिफाइन करने की बात करें तो हम लोग बोलेंगे कि नंबर ऑफ प्रोटॉन ही डिसाइड करता है कि वो किसी भी एटम्स का एटॉमिक नंबर कितना होगा। अब बात करते हैं हम लोग number of unpaired electron in N two plus. देखिए एन टू प्लस मतलब यहाँ पे सिंपली हम लोग को नाइट्रोजन ही समझना है, और नाइट्रोजन होता है हम लोगों का 7 नंबर में, तो इसमें होता है one S two, two S two और टू पी थ्री, ठीक है। अब ये होता है, अब इसमें से 2 इलेक्ट्रॉन निकाल लेना है, तो 2 इलेक्ट्रॉन यदि हम यहाँ से निकाल लेते हैं तो आपका हो जाएगा टू पी वन, तो आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना बचा 1, तो 17 का क्या हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, देखिए एक वेसल्स दिया गया है जो 120 ट्वेंटी एम एल कैपेसिटी रखता है, टेम्परेचर है 35 डिग्री सेल्सियस और प्रेशर है 1.2 बार। गैस को ट्रांसफ़र किया जाता है दूसरा वेसल में, वहाँ वॉल्यूम है 180 एम एल, टेम्परेचर अभी भी सेम है, तो प्रेशर पूछ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग बॉयल्स लॉ लगा सकते हैं, पी वन वी वन बराबर पी टू वी टू, कितना लगा सकते हैं, P one V one is equal to P two V two. तो यहाँ पे जैसे हम लोग पी वन वी वन बराबर पी टू वी टू लगाएंगे आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। तो पी वन कितना है एक सौ बीस M L into V one कितना उस समय one point two, P two निकालना है आपको, तो यहाँ पे पी टू निकालना है, तो वी टू आप देखिए बराबर को उधर जाएगा तो क्या होगा डिवाइड में, तो वी टू को मैं बराबर को उधर डिवाइड में ले लेता हूँ तो एक सौ अस्सी हो गया, तो यहाँ आपका पी टू निकल जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट गया, सिक्स का टेबल से दो बार में छः दूना बारह, छः तिया अठारह, और ये तीन का टेबल से जीरो पॉइंट फोर बार में, तो आपका पी टू हो गया zero point eight bar. A number option हो गया zero point eight bar. The law which state that at constant temperature the volume of a given mass of gas is inversely proportional to the pressure. मतलब जो वॉल्यूम है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के, ये बताता है हमें बॉयल्स लॉ। चार्ल्स लॉ क्या बताता है कि वॉल्यूम जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के। कंबाइंड गैस लॉ क्या बताता है, यदि हम बात करें तो पी वी बाई टी जो होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। और एवोगैड्रो लॉ क्या बताता है, वॉल्यूम जो है आपका, ठीक है, जो मोल्स है वो डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल है, वॉल्यूम के, या फिर वॉल्यूम जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोल्स के। इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, an ideal gas is one which obey the gas law under. एक आइडियल गैस किसको बोलते हैं, जो ओबे करता है गैस लॉ को, किस कंडीशन पे, तो हम लोग बात करते हैं किसी भी कंडीशन पे, जितना भी एक्सपेरिमेंटल कंडीशन ले रहे हैं उस पर वो आइडियली बिहेव करेगा। ठीक है, कोई एक स्पेशल कंडीशन नहीं है, यदि आइडियल गैस की तरह बिहेव कर रहा है तो वो सब सारे कंडीशन पे करना चाहिए। The total pressure of a mixture of two gases is, तो देखिए जो टोटल प्रेशर होता है मिक्सचर का वो होता है partial pressure of gas A plus partial pressure of B, C भी होगा तो सी आ जाएगा, तो पार्शियल प्रेशर इंडिविजुअल का होता है। द, तो क्या हो जाएगा, the sum of the partial pressure of the gases. ठीक, अगला क्वेश्चन है 4.4 gram of a gas at S T P occupy a volume of 2.24 litre, the gas can be. तो देखिए 4.4 ग्राम दिया गया है, तो आप सोचिए कि किसी का एक मोल रहता है तो कितना ऑक्यूपाई होता है, 22.4।
और यहाँ पे ऑक्यूपाई कितना हो रहा है, 2.24। इसका मतलब आपका जो मोल है वो होना चाहिए 0.1 मोल, तब होगा 2.24। तो जिसका 0.1 मोल आ जाएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। तो 4.4 ग्राम दिया गया। कार्बन डाइऑक्साइड का कितना होता है, 44 ग्राम मोलर मास। तो 44 से यदि हम डिवाइड देते हैं तो आपका आ जाएगा यहाँ पे 0.1 मोल। तो यहाँ हो गया 0.1 मोल, तो आपका आंसर ए ही हो जाएगा। आगे सॉल्व करने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑक्सीजन का O2 का 32 होता है, सी एच फोर का 16 होता है और सी ओ जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसका 28 होता है। तो किसी और केस में 0.1 मोल आने से रहा, तो 0.1 मोल पहले केस में आएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा सी ओ टू। अगला क्वेश्चन क्या है कि the displacement of electrons in a multiple bond in the presence of attacking reagent is called. तो देखिए मल्टीपल बॉन्ड में जो डिस्प्लेसमेंट होता है इलेक्ट्रॉन का, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, रेजोनेंस। उसे हम लोग क्या बोलते हैं, रेजोनेंस, ठीक है, या फिर मेसोमेरिक इफेक्ट भी बोलते हैं यदि आपका ऑप्शन में दिया रहता तो, मेसोमेरिक, ठीक है। तो मल्टीपल बॉन्ड में यदि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो आपको समझना है कि उसमें रेजोनेंस हो रहा है या फिर मेसोमेरिक इफेक्ट हो रहा है। अगला क्वेश्चन है द रिएक्शन। देखिए यहाँ पे बी आर था, यहाँ पे लग गया ओ एच, तो बी आर क्या हो चुका है, हट चुका है, और उसे हटाने वाला कौन है, एच टू ओ, ठीक है। एच टू ओ में यदि आप ध्यान से देखें तो एच प्लस है और ओ एच माइनस है, H plus B R minus एक साथ और ओ एच वहाँ पे लग चुका है, तो बी आर को क्या कर दिया, सब्सटीट्यूट कर दिया, इसलिए इस रिएक्शन को हम लोग बोलेंगे सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। कौन सा रिएक्शन बोलेंगे हम लोग, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। अगला क्वेश्चन है आईपीएसी नेम लिखना है। तो आईपीएसी नेम उधर से हम लोग लिखते हैं जिधर से हम लोग को लॉन्गेस्ट चेन मिलता है, और जो डबल बॉन्ड है वो सबसे सामने मिलता है। तो आप इधर से लिखिए 1 2 3 4 5 6, तो आपको 6 का चेन मिलेगा, और जो डबल बॉन्ड मिला वो 2 पे मिलेगा। 3 पे देखिए आपको ये ग्रुप मिला है जैसे हम लोग इथाइल बोलते हैं, तो 3 इथाइल हेक्स 2 इन या फिर 2 हेक्स इन लिखिए, आपका ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। Which of the following is an electrophile. अब हम लोग बात करते हैं इलेक्ट्रोफाइल किसको बोलते हैं, जो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन की कमी होती है उसे हम ही हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोफाइल। तो एच टू ओ के पास आप ध्यान दीजिए लोन पेयर होगा ऑक्सीजन के पास, तो ये इलेक्ट्रोफाइल नहीं है। एन एच थ्री नाइट्रोजन के पास लोन पेयर होगा। ए एल सी एल थ्री यदि आप बात करें तो एल्युमिनियम 3 ही बॉन्ड बनाएगा क्लोरीन के साथ, तो 2 2 4 यदि 3 बॉन्ड बनाता है तो आप भी देखिए 2 2 इलेक्ट्रॉन करके 6 ही इलेक्ट्रॉन होगा, तो ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो जाएगा, तो हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं, इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल का मतलब होता है जो इलेक्ट्रॉन से क्या करे, लविंग नेचर शो करे, अट्रैक्टिव शो करे, मतलब इसे इलेक्ट्रॉन चाहिए, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है ये।
और ये भी नहीं होगा आपका क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन वाला ग्रुप है। Which element has the electronic configuration argon four S one three D ten. तो आर्गन देखिए एटीन हो गया, फोर एस वन और थ्री डी टेन यदि हम ऐड कर दें इलेवन तो ट्वेंटी नाइन किसका होता है आपका? कॉपर का। किसका हो जाता है? कॉपर का। ये अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, the correct order of carbocation stability. तो कार्बोकेटाइन स्टेबिलिटी की यदि हम लोग बात करें तो स्टेबल कब होगा कार्बोकेटाइन? एक है सी एच थ्री प्लस, यहाँ पे समझिएगा, एक है आपके पास C H three C H two plus, एक है आपके पास सी एच प्लस और इसके साथ दो सी एच थ्री, एक है आपके पास सी प्लस और इसके साथ तीन सी एच थ्री, कितना सी एच थ्री? तीन। अब देखिए प्लस है तो इसको क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन कम करना है। तो यहाँ पे देखिए जो सी एच थ्री है वो तीन सी एच थ्री है, तो तीन सी एच थ्री यहाँ पे क्या करेगा, इसको इलेक्ट्रॉन देने का काम करेगा। यहाँ पे सिर्फ दो ही, यहाँ पे सिर्फ एक और यहाँ पे कोई देने वाला नहीं है। तो जो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा वो ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये और फिर ये। तो आप भी आप ए नंबर ऑप्शन को ध्यान से देखिए तो आपको पता चल जाएगा कि सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन है। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, the basis of modern periodic classification is. तो मॉडर्न क्लासिफिकेशन किस पे आधार पर बनाया गया है? एटॉमिक नंबर के आधार पर बनाया गया, जो हेनरी मोस्ले के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? हेनरी मोस्ले के द्वारा। वो किस पे बेस्ड था? एटॉमिक नंबर पे बेस्ड था। जब मेंडली बनाया था वो एटॉमिक मास के आधार पर बेस्ड था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलता है, C H three O C H three और C H three C H two O H किस तरह का आइसोमर है? तो आइसोमर किसको बोलते हैं? जिसका केमिकल फार्मूला सेम हो लेकिन उसका जो स्ट्रक्चरल फार्मूला है वो क्या हो जाए, अलग अलग हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ऊपर वाला जो ग्रुप है उसे हम लोग बोलते हैं ईथर और नीचे वाला जो ग्रुप है उसे हम लोग बोलते हैं अल्कोहल, सॉरी ईथर, और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, अल्कोहल। तो ये ऑल ग्रुप है और वो ईथर है, दोनों अलग अलग है, तो कैसा आइसोमर हो जाएगा, फंक्शनल आइसोमर। ठीक, थर्टी फर्स्ट में क्या है, the general electronic configuration of alkali metals. Alkali metals मतलब पहला ग्रुप, ठीक है, group one S block element है, तो उसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा, बाहर में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन आसानी से लूज करता है वो, और वो अल्कली मेटल है। अल्कली अर्थ मेटल रहता तो एन एस टू होता, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। Alkali metal react with oxygen और एयर टू गिव। तो देखिए अल्कली का कभी भी ऑक्साइड यदि हम बात करें तो वो हमेशा बेसिक नेचर का होगा क्योंकि वो मेटल है। नॉन मेटल का जो ऑक्साइड होता है वो एसिडिक नेचर का होता है। तो यहाँ पे अल्कली मेटल का जो ऑक्साइड है वो किस नेचर का हो जाएगा, बेसिक ऑक्साइड हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, oxidation state of K in K O two, K in K O two. तो देखिए ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ के की यदि बात करें तो के का ऑक्सीडेशन स्टेट हमेशा कितना रहेगा, प्लस वन ही रहेगा। ऑक्सीजन का उसमें चेंज होता है, इसमें पोटेशियम का चेंज नहीं होता है। ऑक्सीडेशन स्टेट पोटेशियम का पहले से भी वन था, बाद में भी वन ही रहने वाला है। ये इस तरह से होता है के प्लस ओ टू माइनस। तो इसमें ऑक्सीजन का चेंज होता है, पोटेशियम का चेंज नहीं होता है। Which colour is imparted to flame by sodium, sodium में किस तरह का कलर आ जाता है जब फ्लेम में लेके जाते हैं तो सोडियम लॉ में। तो इसका जो आंसर है वो आपको मैं बता देता हूँ, इसका आंसर है गोल्डन येलो, ठीक है, गोल्डन येलो। इसके साथ आप ये भी ध्यान रखिए, लिथियम का जो कलर होगा वो होता है क्रिम्सन रेड, क्या होता है, क्रिम्सन रेड। इसी ग्रुप का मैं बता रहा हूँ, सोडियम का मैं बता चुका हूँ। पोटेशियम का जो होता है वो होता है वॉयलेट, ठीक है, और रूबिडियम का जो होता है वो होता है रेड वॉयलेट, रेड वॉयलेट, और आपका ऐसे बचा सीजियम, उसका हो जाएगा ब्लू। अगला क्वेश्चन है Solvay process is use to prepare. Solvay process का यूज किसके प्रिपरेशन में करते हैं? तो देखिए सॉल्वे प्रोसेस का जो यूज है वो हम लोग करते हैं N A two C O three के प्रिपरेशन में। अब N A two C O three को हम लोग क्या बोलते हैं, सोडियम कार्बोनेट। ये नंबर आपका आंसर हो जाएगा sodium carbonate. N A two C O three, N A two C O three sodium carbonate का यूज करने के लिए हम लोग प्रोसेस एक यूज करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं सॉल्वे प्रोसेस। तो ये था आपका पूरा Set-1 का क्वेश्चन 35, जिसका हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन कर लिया। ठीक है, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। यदि आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें और वीडियो को लाइक भी करना ना भूलें। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ और कुछ नए क्वेश्चन के साथ। आप चैनल में बने रहिए, आपको और सेट का सॉल्यूशन मिलेगा। ठीक है, आप वीडियो को का नोटिफिकेशन मतलब बेल टर्न ऑन कर लीजिए उसे, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे जैसा भी वीडियो अपलोड होगा आप लोग को। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।